Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 9th of March 2021. तो गाइस आज है तारीख 9 मार्च 2021 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को एक कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इसको ज्वाइन कर लेना। अगर इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, मतलब कि वो इस चैनल का लिंक है। तो उस चैनल पर आप जैसे ही लिंक पे क्लिक करोगे ये चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली ढेर सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में। तो जाकर इसको ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना। चलो स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। लेकिन डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले हम लोग हमेशा की तरह एक मैप का क्वेश्चन यहाँ पे करने वाले हैं। तो आज आप लोगों को मैप में जाकर देखना है फिनलैंड को। फिनलैंड कहाँ पर है, क्या है इसकी एग्जैक्ट लोकेशन, किस किस से बाउंड्री शेयर करता है, अच्छे से मैप में देखने के बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में इसको टाइप करना, जिससे आप इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। चलो स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। ये पेज नंबर वन पे सबसे पहला आर्टिकल आता है। बात यहाँ पर करी गई है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आज के टाइम पर कि हमें रीलुक करने की ज़रूरत है, यानी कि क्या वापस से हमें देखने की ज़रूरत है, क्या देखने की ज़रूरत है, जो हम पहले 50% का रिजर्वेशन का कोटा लेकर आए थे, क्या आज के टाइम पर हमें वापस से उसको देखने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये जजमेंट आया था 1992 में, आज से 30 साल पहले, तीन डिकेड पहले ये जजमेंट आया था। और कौन सा जजमेंट था, इंदिरा साहनी जजमेंट। तो इसमें यहाँ पर बोला गया था जो 50% का रिजर्वेशन है वो लाया जाएगा, फिक्स कर दिया जाएगा। कहाँ पर, गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के अंदर, ठीक है। तो आज के टाइम पर क्या करना है, आज के टाइम पर ये न्यूज़ के अंदर क्यों है, तो सुप्रीम कोर्ट यही चीज़ बोल रहा है कि वापस से हम लोग को आज के टाइम पर क्या ज़रूरत है इसको देखने की, ठीक है। तो अगर ज़रूरत है तो यहाँ पर इन सब चीज़ों को देखा जाएगा। अब यहाँ पर स्टेट्स सारे बताएंगे, सुप्रीम कोर्ट से बताएंगे कि हाँ यहाँ पर ज़रूरत है या नहीं है। फिर आगे जाकर यहाँ पर एक काम चलेगा और फिर उसके बाद यहाँ पर और आर्टिकल्स आएंगे। फिलहाल अभी यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पूछा गया है क्या आज के टाइम पर रिव्यू करने की ज़रूरत है या नहीं। ओके, उसके बाद यहाँ पे ये भी बताया गया है कि अगर रिव्यू होगा तो अब की बार लार्जर बेंच से रिव्यू करा जाएगा। मतलब कि क्या है कि देखो इंदिरा साहनी जजमेंट आया 1992 में, मान लो यहाँ पे तीन लोगों की बेंच थी, सपोज तीन लोगों की बेंच थी, तो तीन लोगों से ज़्यादा लोग होंगे अब की बार, तभी जाकर हम लोग यहाँ पर इसके अंदर रिलुक कर सकते हैं और चेंजेस ला सकते हैं। ओके, तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, ये छोटा सा आप देख पाओगे, बात करी गई है केर्न एनर्जी के बारे में। तो ये केर्न एनर्जी की जो कंपनी है ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है। ये आर्टिकल काफ़ी टाइम पहले से आ रहा है। इंडिया और केन एनर्जी के बीच में ये काफ़ी टाइम पहले से डिस्प्यूट चल रहा है, केस चल रहा है, ठीक है। ये आगे हम लोग बात करने वाले हैं। आगे एक आर्टिकल आया हुआ है बिजनेस पेज पर, पेज नंबर 12 पर, तो वहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे। मैंने हाईलाइट कर दिया है कि आगे यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल आने वाला है, ठीक है। उसके बाद एक आर्टिकल हम लोग आगे और डिस्कस करेंगे, वो ये है दिल्ली के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। दिल्ली की जो पर कैपिटा इनकम है वो थोड़ी सी डाउन हो गई है 5.9% तक। ओके, तो डिस्कस करेंगे इसको थोड़ा सा डिटेल में। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर इस पेज पर फिलहाल एक ही आर्टिकल था डिस्कस करने लायक, और ये दो आर्टिकल आगे दे रखे हैं डिटेल में, यहाँ पे शॉर्ट आर्टिकल्स दे रखे हैं, ठीक है। तो वहाँ पे हम लोग आगे बात करने वाले हैं। तो यार देखो पेज नंबर 3 के ऊपर यहाँ पे दे रखा है दिल्ली की जो पर कैपिटा इनकम है वो डिप हुई है, यानी कि गिरी है 5.9% से। और जो जीएसडीपी है, अब यार जीएसडीपी क्या होता है, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ये भी गिरा है 3.92% से। अब इसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न कोविड नाइन्टीन, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ अमाउंट दे रखा है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ये बताया गया है 2019-20 में कितना अमाउंट था, 2019-20 में जो इसकी पर कैपिटा इनकम थी वो थी three lakh seventy six thousand two hundred and twenty one. तो, तो यहाँ पर इतना अमाउंट था। फिर उसके बाद अब यहाँ पर कम हो चुका है, तो वही सारी चीज़ें बताई गई हैं। जो पहले अमाउंट था वो अब जाकर कम हो चुका है, तो इनकम में थोड़ा सा डिक्रीमेंट देखने को मिला है, वो यहाँ पर बेसिकली बताया गया है। एक बहुत बड़ा रीज़न कोविड नाइन्टीन को बोला गया है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ आते हैं पेज नंबर 9 की तरफ, और पेज नंबर 9 पर यार देख पाओगे बात करी गई है only half of government schools anganwadis have tap water. अब देखो जो जितने भी हमारे पास गवर्नमेंट स्कूल्स है उसमें से आप कह सकते हो आधे हैं जो गवर्नमेंट स्कूल्स जहां पर टैप वाटर मिल देखने को मिलेगा, मतलब ड्रिंकिंग वाटर देखने को मिलेगा। अदरवाइज़ और कहीं पर इतनी पानी की अवेलेबिलिटी है नहीं। तो यहाँ पे आप देख पाओगे जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहाँ पे टैप वाटर कम है, उसके बारे में बताया गया। और हम लोग 100 डे का कैंपेन वगैरह लेकर चलते हैं कि हाँ यार टैप वाटर्स को प्रोवाइड करवाया जाएगा, जल मिनिस्ट्री के द्वारा ये सारी चीज़ें, जल शक्ति मिनिस्ट्री के द्वारा ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाई गई थी, लेकिन फिर भी यहाँ पर इतनी बुरी सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे देख पाओगे ये बताया गया है कौन कौन से स्टेट्स है जहाँ पर टैप वाटर 100% है और कौन कौन से ऐसे स्टेट्स है जहाँ पर टैप वाटर बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलेगा। बच्चों के लिए वहाँ पे स्कूल्स के अंदर पानी है ही नहीं। तो आप देख पाओगे आंध्र प्रदेश, गोवा, तमिलनाडु, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, तेलंगाना, पंजाब, ये तो ऐसे एरियाज है जहाँ पर 100% टैप वाटर है आज के टाइम पर। लेकिन जहाँ पर पूरी तरह से कवर नहीं करा गया है वो है उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, झारखंड। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो। अब यहाँ पे देखो एक चीज़ और भी है, क्या बोला गया है देखो कोविड नाइन्टीन की सेफ्टी के जो प्रोटोकॉल्स हैं वो क्या हैं कि हाँ हाथ धोना है, आपको बार बार हाथ धोना है अगर आप स्कूल जा रहे हो, लेकिन वहाँ पे टैप वाटर ही नहीं है, ड्रिंकिंग वाटर नहीं है, हाथ धोने के लिए पानी नहीं है, तो यहाँ पर ये कहाँ से ये सारी चीज़ें इम्प्लीमेंट होने वाली हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर।
नाउ आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उससे पहले यार यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल ये देख पाओगे, बात करी गई है, सोनल मानसिंह ने बोला है कि जिस तरीके से वुमेंस डे मनाते हैं उसी तरीके से मेंस डे भी बनाना चाहिए, ठीक है, ताकि जो जेंडर है उसके बीच में पैरिटी देखने को मिले। पैरिटी मतलब इक्वालिटी देखने को मिले, जो मेल हैं फीमेल हैं दोनों के बीच में एक इक्वालिटी देखने को मिले, ठीक है। तो यहाँ पर इनके द्वारा ये बातें बताई गई हैं। ओके, चलो एक आर्टिकल नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पर ये आर्टिकल क्यों आया है, क्योंकि कल हमारा एट्थ ऑफ मार्च था और कल था women's day, international women's day. Okay, तो उसी के बेसिस पे यहाँ पर ये नेक्स्ट आर्टिकल देखने को मिल गया है। चलो आगे बात करते हैं। तो यार नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है compensate those acquitted under UAPA. सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है इस आर्टिकल के अंदर वो है यूएपीए। यूएपीए क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म है अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट, ठीक है। अब हुआ क्या था यार, देखो एक केस हुआ था दिसंबर 2001 की बात है, ठीक है, 2001 की बात है। तो तब से तब वहाँ पे 122 पर्सन को, 122 लोगों को इस एक्ट के अंदर में अरेस्ट कर लिया गया था। ये एक्ट को ध्यान रखना भी मैं आपको इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा। इस एक्ट के अंदर में अरेस्ट कर लिया था 122 लोगों को, लेकिन अब जो है यहाँ पर अब फाइनली क्या हो गया है, ये लोग निर्दोष साबित हुए हैं। अब निर्दोष साबित हुए, आप देख पाओगे 2001 से जो है लगभग अभी तक का ये सिस्टम है। और तो उसको देखते हुए जो ये लोग हैं, जितने भी लोग 122 लोग हैं, इनके द्वारा बोला जा रहा है कि हम लोगों को कंपनसेशन देना चाहिए। इतना टाइम बहुत सारे लोग इसमें से ऐसे थे जिन्होंने काफ़ी साल, many of them spent years in the jail, तो बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने जेल के अंदर अपने सालों निकाल दिए, ठीक है। तो क्या करना चाहिए, इन लोगों को एक कंपनसेशन देना चाहिए, इन दोनों इन लोगों को एक सपोर्टिव प्राइस, एक सपोर्टिव फाइनेंशियल सपोर्ट भी देना चाहिए, ठीक है। नाउ अगर हम बात करें, यहाँ पर बात करनी है यूएपीए की, तो अनलॉफुल प्रिवेंशन एक्ट, इसका मतलब क्या है। देखो इस एक्ट को पास कराया गया था 1967 में। इसका मेन मकसद है, इसका मेन एम यह है कि कोई भी अनलॉफुल एक्टिविटी होने से पहले ही उसको प्रिवेंट करने से ही हम लोग उसको प्रिवेंट करेंगे, मतलब प्रिवेंट करने से पहले नहीं, मतलब कि अनलॉफुल एक्टिविटीज यानी कोई गलत काम होने से पहले ही क्या करें हम लोग, उस बंदे को अरेस्ट कर लें, ठीक है। जिसके ऊपर सस्पेक्ट है, शक है, तो उसको हम लोग यूएपीए के अंडर में ले जाकर जेल के अंदर डाल सकते हैं, उसको अरेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनना, एक बार और रिपीट कर रहा हूं, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट का मतलब यही है कि अनलॉफुल एक्टिविटीज अगर कोई बंदा यहाँ पर है, ठीक है, अगर हमें शक है कि उसके द्वारा अनलॉफुल एक्टिविटीज़ करी जा सकती हैं, तो वो प्रिवेंट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, उसको पहले से ही एक शक है हमें और ज़्यादा क्लियर नहीं है, शक के बेसिस पे हमने क्या करा, उसको जो है अरेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पे कार्रवाई वगैरह चलती रहती है। और फिर यहाँ पर कब लाया गया था ये मैंने आप लोगों को बता दिया, ये लाया गया था 1967 के अंदर में इसको पास करा गया था और इसके अंदर एक छोटा सा अमेंडमेंट भी करा गया था, बदलाव करा गया था कब, 2004 के अंदर। हाँ, मे बी 2004 के अंदर ही इसमें अमेंडमेंट करा गया था और अमेंडमेंट कर कर इसके अंदर टेररिस्ट को भी इंक्लूड कर दिया था, ठीक है। यहाँ पे टेररिस्ट लिस्ट को भी ऐड कर दिया था कि हाँ टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को भी यहाँ पे फोकस करा जाएगा और यहाँ पर टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को बैन करने की पूरी की पूरी हमारी कोशिश रहेगी, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा ये यूएपीए एक्ट क्या होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही एक्ट है।
और उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग देख पाओगे यहाँ पर इसरो है। इसरो की क्या फुल फॉर्म है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ज़्यादातर तक जो स्पेस क्राफ्ट्स होते हैं वो सब कहाँ से लॉन्च करता है, कौन लॉन्च करता है, वो इसरो करता है। जितने भी हमारी ज़्यादातर आप कह सकते हो सक्सेसफुली सैटेलाइट्स वगैरह लॉन्च करी जाती हैं वो इसरो ही करता है। और एक बात और याद रखना, इसरो के अंदर काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटी है। इसरो हमारे सैटेलाइट्स के अलावा ऑल ओवर द कंट्री के सैटेलाइट्स भी लॉन्च करता रहता है। अब यहाँ पे बात क्या है, बात यह है will handle national security projects, ISRO बोल रहा है। अब यहाँ पर खासकर ये क्या बात बोली गई है, इसरो ने ये बोला है कि जितने भी नेशनल सिक्योरिटी के प्रोजेक्ट्स होंगे, जितने भी एडवांस टेक्नोलॉजी वाले बड़े प्रोजेक्ट्स होंगे, वो सब इसरो हैंडल करेगा। और उसके बाद जितने भी कमर्शियल एक्टिविटीज़ वाले जो बल्क में हमें सैटेलाइट्स वगैरह लॉन्च करते हैं, अब वो सब कौन हैंडल करने वाला है, वो हैंडल करेगा एनएसआईएल। एनएसआईएल क्या है? न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, ठीक है। तो यहाँ पर इसरो के द्वारा ये स्टेटमेंट दी गई है। आगे बढ़ते हैं पेज नंबर टेन की तरफ। यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के बारे में बताया गया है कुछ अपडेट। कोविड नाइन्टीन के केसेस जो है वो थोड़े से राइज हो रहे हैं और आठ राज्यों के अंदर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बेसिकली यहाँ पर जो टॉप के ऊपर राज्य चल रहे हैं वो कौन से हैं? महाराष्ट्र हो गया, केरला, पंजाब, कर्नाटका, गुजरात, तमिलनाडु, इन सभी जगह पर केसेस काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे डेली बेसिस पे। तो उसके बारे में बताया गया है, ज़रूरत है कि हम लोग इन चीज़ों को टैकल कर पाएँ। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बात करी गई है five themes for seventy fifth year celebration of freedom. पिछहत्तरवें साल के लिए, पिछहत्तरवें साल कौन सा? इंडिपेंडेंस डे। ध्यान से सुनना, ये रिपब्लिक डे नहीं है, इंडिपेंडेंस डे है। तो इंडिपेंडेंस डे के सेलिब्रेशन के लिए जो पिछहत्तरवां मनाएंगे हम लोग, पिछहत्तरवां कब आएगा? वो आएगा 2022 में, 2022 में 15 अगस्त को, ठीक है। तो उसके बेसिस पर अभी से ही जो है यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें चल रही हैं, काफ़ी सारी प्रिपरेशन चल रही है। तो आप देख पाओगे जो प्राइम मिनिस्टर है हमारे, उन्होंने बोल दिया है कि यहाँ पर जो सेवेंटी फाइव इंडिपेंडेंस डे होगा उसके पांच थीम्स होंगे। कौन कौन से थीम होंगे? Freedom struggle, ideas, achievements, actions और रिजॉल्व एट 75। तो इस तरीके से यहाँ पे थीम होने वाले हैं। और यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, आ, जो है एक कमेटी वगैरह सेटअप करी गई है जो कि फोकस करेगी इन चीज़ों के ऊपर। एक सेलिब्रेशन, काफ़ी बड़ा सेलिब्रेशन होने वाला है, एक बहुत बड़ा इवेंट होगा। जैसे फेस्टिवल होता है उसी तरीके से जो है ये इवेंट को सेलिब्रेट करने वाले हैं हम लोग नेक्स्ट ईयर। ओके, ये कमेटी है और कमेटी के अंदर कितने मेंबर बनाए गए हैं तो आपको याद रखना है 259 मेंबर की कमेटी बनाई गई है। क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, वन डे एग्जाम में कि कमेटी बनाई गई है सेवन, क्योंकि ये अभी अभी लंबा समय है इसके अंदर, तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे जो कमेटी है उसके अंदर 259 मेंबर्स हैं जो कि फोकस करने वाले हैं इस पूरे के पूरे प्रिपरेशन को लेकर, और जो ये इंडिपेंडेंस डे है उसको काफ़ी बढ़िया हम लोग बनाने वाले हैं आने वाले टाइम का। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है ये वाला, ये पेज नंबर वन के ऊपर भी मेंशन था मैंने, लेकिन पेज नंबर वन पर डिस्कस नहीं करा क्योंकि देखो पेज नंबर वन पे बहुत सारे आर्टिकल्स आते हैं, बहुत सारे आप कह सकते हो हाईलाइट्स दे रखी होती है, तो उस वजह से पेज नंबर वन पे ना डिस्कस करने की बजाय मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ उन आर्टिकल्स को, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डिटेल में दे रखा है। क्या बात करी जा रही है, Iran denies link with blast near Israel embassy. अभी हाल ही में दिल्ली के अंदर जो इसराइल की एम्बेसी है वहाँ पे ब्लास्ट देखने को मिला था।
एक आईईडी ब्लास्ट हुआ था। आईईडी की फुल फॉर्म क्या है? इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस। ये ब्लास्ट हुआ था, काफ़ी तगड़ा ब्लास्ट हुआ था। अब यहाँ पर हम लोगों ने काफ़ी सर्च किया लेकिन हम लोगों को ज़्यादा कुछ क्लू मिले नहीं। तो यहाँ पे क्या करा गया था, एक तरीके से जो एनआईए है, अब यहाँ पे इनके द्वारा ये करा गया कि जो ईरान है उसके ऊपर थोड़े बहुत आप कह सकते हो उसको लिंकेज दिया गया था कि हाँ ईरान का इसमें हाथ हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट आया था कि हाँ ईरान का इसमें हाथ हो सकता है, हमारे एनआईए, जो एनआईए क्या है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उसके द्वारा बताया गया था। लेकिन अब यहाँ पर आप देखोगे तो उसी चीज़ को देखते हुए ईरान मना कर रहा है कि नहीं, हमारा कोई भी इसके साथ लिंक नहीं है, जो भी ब्लास्ट हुआ है वहाँ पे कोई भी हमारा लिंक नहीं है, ठीक है। ये हालांकि बहुत पुरानी बात है, देख, देख पाओगे ये जनवरी के टाइम पे ब्लास्ट हुआ था और उसके बाद से आज देख रहे हो कितने टाइम बाद इसका अपडेशन मिला है। इस वजह से मैं कहता हूँ कि बेस जो है आर्टिकल का क्लियर करके चला करो, ठीक है ना। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अब यहाँ पर इस वाले आर्टिकल को ही मैंने आपको पढ़ा दिया था दो दिन पहले, ठीक है। तो यहाँ पे बात क्या करी जा रही है, जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है अब वो पूरा का पूरा केस ले रही है जो मुंबई के अंदर एक एक्सप्लोसिव केस हुआ है। एक्सप्लोसिव केस कौन सा हुआ है भाई, जो मुकेश अंबानी है उनके घर के सामने जो कार है वो एक्सप्लोजन में फट गई थी, ठीक है, उसमें ब्लास्ट देखने को मिला था, ठीक है। तो वही आप देख पाओगे जो इंडस्ट्रियलिस्ट है मुकेश अंबानी, तो इनके घर के सामने 25 फरवरी को एक ब्लास्ट देखने को मिला था। तो उसके बाद से जो ये केस है काफ़ी आप कह सकते हो चर्चा के अंदर है। तो अब यहाँ पर जो कार है उसको आप कह सकते हो फॉरेंसिक एनालिसिस के लिए भी भेजा है कि यहाँ पे क्या-क्या हो सकता है, ठीक है, पूरी तरह से जांच पड़ताल चली रही है। नाउ अब ये केस कौन ले रहा है, ये केस ले रहा है एनआईए, ठीक है, एनआईए इस केस को अपने हाथ में ले रहा है, तो उसके बारे में बताया गया। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है DAC to take up deals for armed drones and submarines. अब यार जो डीएसी है, डीएसी की फुल फॉर्म है डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल। अब यहाँ पर हम लोग मल्टी बिलियन की डील कर रहे हैं, मल्टी बिलियन की डील कर रहे हैं, थर्टी आर्म्ड ड्रोन्स ले रहे हैं यूएस से, छः एडवांस सबमरीन ले रहे हैं प्रोजेक्ट 751 के अंडर में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ले रहे हैं और यहाँ पे ये सारे जो डील है ये करी जा रही है डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा। अप्रैल में इसका अप्रूवल है और जो यहाँ पर ये सारे स्टेटमेंट दिया गया है ये हमारी सरकार के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया है। हम अपने डिफेंस सेक्टर को कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग करने की इसके अंदर बात कर रहे हैं। अब यार जो हम लोग यहाँ पे थर्टी आर्म ड्रोन्स ले रहे हैं, ठीक है, ड्रोन्स जो कि निगरानी रखते हैं, लेकिन ये ड्रोन्स जो अमेरिका वाले हैं, यूएस वाले हैं, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया भी हैं, क्योंकि क्या है कि वो लोग निगरानी के साथ साथ अटैक भी कर सकते हैं। अब ये थर्टी जो ड्रोन्स ले रहे हैं इसमें से हम लोगों ने टेन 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 अलग अलग सर्विसेज के लिए ले, ले, ले रहे हैं हम लोग। टेन जो किसके लिए ले रहे हैं, आर्मी के लिए ले रहे हैं, टेन ले रहे हैं नेवी के लिए और टेन ले रहे हैं एयरफोर्स के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये बताया गया है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, पेज नंबर इलेवन और ट्वेल्व एडवर्टीजमेंट होता है, जैसा कि मैं हम लोग डेली डेली यहाँ पर बात करते हैं इसके बारे में। पेज नंबर थर्टीन के ऊपर आएंगे, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन, देखेंगे दुनिया में क्या चल रहा है। सबसे पहले म्यांमार की सिचुएशन आई होप आज बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हम लोग पिछले लगभग एक सप्ताह से रोज़ म्यांमार के बारे में कवर कर रहे हैं, क्या वहाँ पे चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। तो मैं एक छोटा सा फिर से बता देता हूँ, म्यांमार के अंदर मिलिट्री का रूल आ चुका है। वहाँ पे जो पॉलिटिकल पार्टी डेमोक्रेसी हुई हुआ करती थी उसको हटाकर मिलिट्री ने अपने कब्जे में कर रखा है। उसको लेकर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बवाल हो रहा है। ठीक है, थोड़ा सा डिटेल जानना है तो कल का वीडियो देख लो, परसों का वीडियो देख लो। एक सप्ताह से हम लोग डेली म्यांमार के इशू को डिस्कस करते हुए आ रहे हैं। आज वीडियो ऑलरेडी थोड़ा सा लेट हो चुका है प्रॉब्लम्स की वजह से, तो फिर उसकी वजह से हम लोग आज ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हैं। यहाँ पे आता है नेक्स्ट आर्टिकल, बात करी जा रही है Uyghur women stage a march in Istanbul against Chinese camps. देखो यार, आज मैं थोड़ा सा अलग चल रहा है एनालिसिस, क्यों? क्योंकि मैं आज हेडिंग भी रीड कर रहा हूँ। नीचे कमेंट्स बहुत सारे आते हैं स्टूडेंट्स के कि एक बार आप हेडिंग रीड कर दो फिर उसके बाद एक्सप्लेन करा करो। ठीक है, तो मैंने सोचा कि आज करके देखते हैं कि हेडिंग रीड करते हैं एक बार, फिर उसके बाद एक्सप्लेन करेंगे। तो यार देखो हुआ क्या है, कल था इंटरनेशनल वुमेंस डे, उसको देखते हुए तो जो एगर वीमेंस हैं, एगर वीमेंस, तो यहाँ पे आप देख पाओगे इस टाइप की जो कैटेगरी है एक चाइनीज चाइना के अंदर भी रहती है, और चाइना वाले एगर मुस्लिम को काफ़ी ज़्यादा परेशान करके रखते हैं, पूरी तरह से कंट्रोल करते हैं, जो अपने उंगलियों पे नचाते हैं। ठीक है, बहुत बुरी हालत कर रखी है एगर कैटेगरी की चाइना वालों ने। ठीक है, तो चाइना के कौन से रीजन में रहते हैं ये मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा। तो उसी को देखते हुए जो चाइना के अंदर उइगर मुस्लिम्स की बहुत बुरी हालत हो रही है, तो उसी को देखते हुए जो उइगर वीमेन जो कि रहती हैं इस्तानबुल के अंदर, उन्होंने एक मार्च करी है, कहाँ पर? चाइनीज़ कैंप्स के पर। ठीक है, जो चाइना का आप कह सकते हो कॉन्सुलेट है, एम्बेसी एक तरीके से कह सकते हो, वहाँ पर है। तो वहाँ पर उन लोगों ने खड़े होकर मार्च करी है कि जो उइगर मुस्लिम्स के खिलाफ काफ़ी कुछ हो रहा है चाइना के अंदर, उसको रोका जाए। चाइना के अंदर एक जिनजैंग रीजन है, वहाँ पर उइगर मुस्लिम्स को काफ़ी परेशान करके रखा जाता है और बहुत ही बुरी तरीके से ट्रीट करा जाता है। ठीक है, तो आप लोग देख पाओगे ये पिक्चर है, जो मुस्लिम उइगर वीमेन है ये एक इंटरनेशनल वीमेंस डे पर एक मार्च कर रही हैं। चाइना के जो कंसुलेट है, चाइना का जो एम्बेसी है इस्तानबुल में, वहाँ पर ये पूरा का पूरा आप कह सकते हो एक तरीके से कह रही हैं, गुहार लगा रही हैं कि जो चाइना के अंदर ये आप कह सकते हो बुरी चीज़ें हो रही हैं, ये इन चीज़ों को रोका जाए। मैं आपको मैप के थ्रू क्लियर करता हूँ। तो यहाँ पर एक मैप आप लोगों को देखने को मिलेगा। यार यहाँ पर एक मैप है, ये मैंने लगा रखा है। ये देखोगे ये है चाइना वाला रीजन। यहाँ पे पहले आप देख पाओगे ये हमारी ग्रेट कंट्री रीजन में यहाँ पे चाइना हो गया, और फिर चाइना के बिल्कुल चाइना में साइड में यहाँ पर आप देखो जिनजैंग वाला रीजन, यहाँ पर उइगर मुस्लिम्स को रखा जाता है। इनफैक्ट इनको कुरान पढ़ने की इजाज़त नहीं है। ठीक है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स इन इनके साथ आप कह सकते हो ये लोग फेस कर रहे हैं आज के टाइम पर। ठीक है, जो जो चाइना कहेगा वही ये सारी चीज़ें करेंगे। चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज नंबर 14 की तरफ, दैट इज बिजनेस सेक्शन. यहाँ पे बात करते हैं इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल की। पहला आर्टिकल बात करता है Cairn wins nod from US UK other courts for 1.5 billion dollar award. अब यार देखो एक चीज़ याद रखना, जो केन एनर्जी एक कंपनी है इंडिया के अंदर आई थी, ठीक है, एनर्जी को लेकर काम करने के लिए। अब क्या हुआ, केन एनर्जी और इंडिया के बीच में जो है एक विवाद हो गया।
इंडिया एक रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स को लेकर, आप कह सकते हो लॉ लेकर आ गया। रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स क्या होता है, मतलब कि आज मान लो क्या है 2015 में, समझ लो 2015 में एक टैक्स लेकर आया गया, सपोज मैं यहाँ पे एग्जांपल दे रहा हूँ, 2015 में एक टैक्स लेकर आया गया, लेकिन ये कंपनी 2000 से काम कर रही है इस कंट्री के अंदर। अब ये रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स लेकर आया 2015 में, इसका मतलब यह है कि टैक्स अब से नहीं पे करेगा, यानी कि जो पिछला रह गया है 2000 से 2015 तक 15 साल का, वो भी टैक्स पे करा जाएगा इस कंपनी के द्वारा। तो इस तरीके का टैक्स लेकर आया था इंडिया, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स उसको बोलते हैं, यानी पिछला टैक्स भी पे करोगे प्लस अब से नया टैक्स भी पे करोगे। तो यहाँ पर ये तो मतलब केन एनर्जी को बर्दाश्त नहीं हुआ। अब ये केस लेकर पहुंच गया वो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, ठीक है। परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन इसी तरह के का केस देखता है कि मतलब कोई कंपनी है कहीं किसी और कंट्री के अंदर जाकर काम कर रही है और अगर उसके साथ ऐसा हो रहा है तो इस तरीके के केस यहाँ पर इसके द्वारा देखे जाते हैं। इसका हेडक्वार्टर है नीदरलैंड के अंदर, ये याद रखना, क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। अब यार देखो वहाँ पे जब केस पहुंचा तो परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने क्या करा, पूरी तरह से इंडिया को अगेंस्ट कर दिया, इंडिया ये केस हार गया, ठीक है। अब यहाँ पे जो इंडिया पैसा मांग रहा था, इंडिया को पैसा पेमेंट करना था केन एनर्जी को, ये उल्टा पासा पड़ गया। अब इंडिया को पेमेंट करनी है इस पर्टिकुलर कंपनी को। तो जो ये केन एनर्जी है ये कंपनी जीत चुकी है, ठीक है। तो लगभग यहाँ पे आप देख पाओगे 1.4 बिलियन डॉलर यहाँ पे जीत चुकी है। अब ये सब जगह गुणगान गा रही है कंपनी, यूएसए, यूके सब जगह पर, ताकि जो है इंडिया अपने बातों से मुकरे ना, ये पैसा दे दे, तो उसको देकर यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को यहाँ पर ये केस भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट आर्टिकल, एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे, बात करी जा रही है India sorry Iran slips record volume of oil into China taps Asian sorry Asian clients. देखो हो क्या रहा है आज के टाइम पर, अगर हम बात करें ईरान एक देखो सबसे बड़ा आप कह सकते हो, अभी तक हम लोग क्या करते हैं ना, ईरान एक क्रूड ऑयल का बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है। हम लोग ईरान से क्रूड ऑयल परचेज करते थे, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने क्या करा, ईरान के ऊपर ढेर सारे सैंक्शंस लगा दिए। अब सैंक्शन लगा दिए, बोला कि ईरान से कोई ऑयल वगैरह परचेज नहीं करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करा, हम लोगों ने ऑयल परचेज करना बंद कर दिया, काफ़ी टाइम हो गया हम लोग ऑयल परचेज वहाँ से नहीं कर रहे हैं। तो आप देख पाओगे वही चीज़ें बताई जा रही हैं कि इंडिया ये उम्मीद लगा के बैठा है कि 2021 के अंदर कोई बदलाव हो जाए, जो जो बाइडन का अंडर एडमिनिस्ट्रेशन है, क्योंकि देखो वहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप थे तो डोनाल्ड ट्रंप के अंडर में तो ये सारी चीज़ें हो रही थी, लेकिन अब यहाँ पर प्रेसिडेंट बदल चुके हैं, तो यहाँ पर ये सोचा जा रहा है अगर जो बाइडन अपनी पॉलिसीज़ चेंज करते हैं, ईरान के ऊपर से सैंक्शंस को हटा देते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रह सकता है। जैसे ईरान के ऊपर से सैंक्शंस हटेंगे, ईरान क्या करेगा, जो क्रूड ऑयल वो प्रोड्यूस करेगा वो हम लोग को एक्सपोर्ट करेगा, तो हमारे अभी पेट्रोल सस्ता होगा, तो काफ़ी हद तक चीज़ें हम लोग इंप्रूव होते हुए देख सकते हैं आने वाले टाइम पर। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। देखो वही हेडिंग यहाँ पर दे रखी है, जो इंडियन ऑयल रिफाइनर्स हैं वो प्लान कर रहे हैं इस बार ईरान से ऑयल को इंपोर्ट करना साल 2021 के अंदर।
चलो अब चलते हैं आज के एडिटोरियल की तरफ। तो आज के तीन एडिटोरियल है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनका डिस्कशन करेंगे हम लोग। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर ये वाला आर्टिकल देखेंगे। बात करी गई है अफगानिस्तान और तालिबान के पीस डील के बारे में। तो थोड़ा सा मैं हिस्ट्री बताऊंगा, कोशिश करूंगा मैं दो से तीन मिनट में आपको ये हिस्ट्री बता सकूं, जो कि कोई नहीं कर पा रहा है आज के टाइम पर। मैं यहाँ पे कोशिश करूंगा आपको एक इसका इतिहास बता पाऊँ बहुत छोटे से समय में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये आर्टिकल डिस्कस करेंगे, पहले हम इसको ही देख लेते हैं। हरियाणा के अंदर कोटा लॉ लेकर आया गया है, ठीक है। हरियाणा के अंदर मतलब एक बिल लाया गया और उस बिल का नाम है Haryana state employment of local candidates act 2020। तो यहाँ पर इसमें हरियाणा ने सर, हरियाणा सरकार ने क्या करा है कि जो लोकल वहाँ पे लोकल पीपल है, लोकल लोग हैं, उनके लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहा है, ठीक है। उनके लिए कह रहे हैं रोज़गार सिर्फ उनके लिए है। किस तरीके से कि हरियाणा ने प्राइवेट सेक्टर में, हरियाणा के अंदर जो भी प्राइवेट कंपनीज हैं उनके अंदर रिजर्वेशन लेकर आएंगे, 75% तक रिजर्वेशन लाया जाएगा, यानी 75% तक उन प्राइवेट कंपनीज के अंदर वही लोग होंगे जो हरियाणा के लोकल पीपल होंगे, ठीक है। अब बाकी बची 25%, 25% में क्या होगा कि अभी यहाँ पहले मैं एक चीज़ यहाँ पर एक और चीज़ क्लियर कर देता हूँ। ये क्या है कि ये जो 75% तक कौन सा रिजर्वेशन है, जहाँ पर जॉब है पचास हज़ार रुपये तक की। अगर यहाँ पे कोई प्राइवेट सेक्टर में काम है और प्राइवेट सेक्टर में जो जॉब है वो पचास हज़ार रुपये तक की है, आप पचास हज़ार रुपये तक की अगर जॉब करोगे तो उसमें 75% तक रिजर्वेशन है, तो वहाँ पे लोकल पीपल ही उसके लिए जो कि जो कि काम करेंगे प्राइवेट कंपनीज के अंदर। और जो बचे कुछ पच्चीस परसेंट है वो पचास हज़ार से ऊपर की जॉब है, ठीक है। इसके अंदर आप कोई भी काम कर सकता है, इसमें हरियाणा से बाहर वाला बंदा भी काम कर सकता है। लेकिन यहाँ पर जो भी जॉब पचास हज़ार रुपये तक की है, अप टू द फिफ्टी थाउजेंड है, वहाँ पर ये रिजर्वेशन लेकर आ चुके हैं। पिछहत्तर परसेंट का कोटा लगाया जाएगा in all kinds of job, सभी तरीके की जितनी भी नौकरियां होंगी प्राइवेट सेक्टर के अंदर, सभी के अंदर ये कोटा होने वाला है, ये रिजर्वेशन होने वाला है। लेकिन यार एक चीज़ याद रखनी है, अभी आगे देखो ये चीज़ें इंप्लीमेंट नहीं हुई हैं, ठीक है। इस तरीके की चीज़ें पहले और भी राज्य ट्राई कर चुके हैं अपने लोकल पीपल के लिए रोज़गार बढ़ाने के लिए, जैसे कि आंध्र प्रदेश पहले ये चीज़ें ट्राई कर चुका है, लेकिन आंध्र प्रदेश में भाई हालत ख़राब हो गई, ये चीज़ें इंप्लीमेंट ही नहीं हो पाई। मध्य प्रदेश लेकर आया था ये इसी तरीके का एक्ट, मध्य प्रदेश ने ट्राई किया कि हाँ हम लोग अपने अपने स्टेट के अंदर लोगों को जॉब्स देंगे, लेकिन मध्य प्रदेश के अंदर भी ये चीज़ें चल नहीं पाई, ठीक है। कोर्ट के अंदर चैलेंज करना पड़ा इन्हें काफ़ी ज़्यादा, और पूरी तरह से दावा ये लगाया जा रहा है कि जो ये वाला एक्ट है इसको भी कोर्ट के अंदर चैलेंज होगा, ये भी कोर्ट के अंदर चैलेंज होगा और कोर्ट में परेशानियां देखने को मिलेंगी, और हो सकता है ये भी पूरी तरह से इम्प्लीमेंट या फिर ये इम्प्लीमेंट ना हो पाए, तो ये पूरी तरह से यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आने आने वाले के टाइम की ये सिचुएशन देखने को मिल रही है। ओके, तो I hope आप लोग को यहाँ पर ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। क्या है यहाँ पर ये हरियाणा का कोटा लॉ, कोटा रिजर्वेशन ये क्या है? बेसिकली एक स्पेसिफिक जगह स्पेस छोड़ देते हैं उन पर्टिकुलर पर्सनैलिटीज़, उन पर्टिकुलर कम्युनिटीज़ के लिए जिनके लिए ये कोटा रखा जा रहा है। ओके, अब आते हैं इस आर्टिकल की तरफ। अब यार यहाँ पर बात करी गई है अफगानिस्तान के बारे में। देखो यहाँ पर बेसिकली बात अफगानिस्तान और तालिबान को लेकर है। अफगानिस्तान के अंदर ही, चलो मैं आपको एक थोड़ा सा मैप दिखाता हूँ तो यहाँ पे आपको क्लियर होगा। आ, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अफगानिस्तान के मैप की। तो यहाँ पे आप देख पाओगे यह है अफगानिस्तान का एग्जैक्ट मैप। यहाँ पे आप देख पाओगे पाकिस्तान इससे बाउंड्री शेयर करता है, ईरान, तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान। अब देखो न्यूज़ के अंदर क्या क्या है। न्यूज़ के अंदर ईरान है, ठीक है, ईरान से ऊपर सैंक्शंस लगे हुए हैं। ईरान तो 2020 के अंदर पूरी तरह से न्यूज़ के अंदर रहा है, तो ईरान इस बार के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। पाकिस्तान न्यूज़ में रहता है, अफगानिस्तान है ही न्यूज़ में, तो आप इन तीनों को ईजिली छोड़ सकते हो, ठीक है। इन तीनों को छोड़ दो, इन तीनों के ऊपर ज़्यादा फोकस करो। इस तरीके से आप लोग अपना इंटरनेशनल रिलेशंस को लेकर चल सकते हो। देखो अफगानिस्तान की जो कैपिटल है वो है काबुल। अब अफगानिस्तान के जो अफगानिस्तान के अंदर ही रहते हैं तालिबान, ठीक है, तालिबान अफगानिस्तान के अंदर ही रहते हैं। एक तरीके से आप कह सकते हो ये मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। और अगर हम बात करें मुस्लिम्स हैं, और यहाँ पर ये विवाद चल रहा है बहुत टाइम पहले से। देखो मैं अब आपको थोड़ा सा हिस्ट्री बताता हूँ, इतिहास बताता हूँ, जो कि आपके आर्टिकल के अंदर नहीं बताया गया है और वही चीज़ आपको पढ़नी है। ये आप देख रहे हो, यह है 2001 की पिक्चर। 2001 में यहाँ पर ये अटैक हुआ था, आप देख पाओगे, और ये अटैक करा गया था तालिबान के द्वारा यूएसए में, ठीक है। यूएसए में अटैक देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर यूएसए में अटैक देखने को मिला तो यूएसए ने क्या करा, अपनी जो आर्मीज़ वगैरह हैं वो यहाँ पर अफ़गानिस्तान के अंदर भेज दी थी, ठीक है। अफ़गानिस्तान के अंदर भेज दी कि यहाँ पर किसने किसके द्वारा ये अटैक करा गया, क्योंकि ये अटैक काफ़ी ख़तरनाक हो चुका था और इसी की वजह से आधे लोगों को बढ़ावा मिला, उसी की वजह से आधा आतंकवाद तो आधा तभी जग गया था, क्योंकि यूएसए के ऊपर उस टाइम पर अटैक करना काफ़ी बड़ी बात थी। तो फिर यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिली, तो यूएसए ने अपनी आर्मी भेजी और यहाँ पर कि किस किससे हमें लड़ना है। और उसी टाइम पर जो आप कह सकते हो एक पर्सन था ओसामा बिन लादेन, ठीक है, वो भी न्यूज़ के अंदर था, वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था। तो चाहे यूएसए ने ही ओसामा बिन लादेन को मारा था, आप लोगों को मालूम होगा। यूएसए मांग रहा था तालिबान से ओसामा बिन लादेन कहाँ है, दो भाई, ठीक है। तालिबान ने कहा कि हमारे पास तो है नहीं, होता तब भी नहीं देते। इस तरीके से यहाँ पर स्टेटमेंट वगैरह, मतलब स्टेटमेंट कुछ इसी तरीके से थी। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ऐसा हिस्ट्री के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। लेकिन फिर यार ये सिचुएशन क्रिएट हुई, लेकिन उसके बाद भी क्या हुआ, यूएसए ने ओसामा बिन लादेन को ढूंढ ढांड के मार दिया। अब यार देखो उसके बाद से क्या हुआ, तालिबान और जो अफगानिस्तान की गवर्नमेंट है, अफगानिस्तान सरकार, आपस में इनके डिस्प्यूट रहते थे, बहुत ज़्यादा विवाद रहते थे। अब यूएसए की मिलिट्री अंदर घुस चुकी थी। अब यूएसए की मिलिट्री एक तरीके से गवर्नमेंट को सपोर्ट करती है, तो फिर गवर्नमेंट के लिए यहाँ पे खड़ी है, तालिबान से भिड़ती रहती है। तो यूएसए के काफ़ी सारे मिलिट्री आज के टाइम पर आप देखोगे जो ट्रूप्स हैं वो अफगानिस्तान के अंदर में हैं, ठीक है।
तो उसी को लेकर यहाँ पे बात करी गई है। यूएस के प्रेसिडेंट जो बराक ओबामा थे, ये एक डील लेकर आए। एक डील क्या, अफगानिस्तान तालिबान पीस डील। इसको इस वजह से पीस डील बोलते हैं, यानी अफगानिस्तान और तालिबान के बीच में आपस में जो है डिस्प्यूट चलता रहता है, तो उनके बीच में शांति बनाने के लिए एक डील करी जा रही है। और अब यहाँ पे देखोगे जब हमारे प्रेसिडेंट थे बराक ओबामा, इनकी कोशिश ये करी गई कि हमारे जो मिलिट्री हैं, क्योंकि 2001 में ही सबके सब चले गए, ठीक है, 2001 में ही हमने ट्रूप्स काफ़ी हद तक भेज दिए थे यहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर, और तब से अभी तक ये सिचुएशन स्टिल ऐसे की ऐसी चली रही है। अब यहाँ पे कोशिश हमारी ये है जो हमने ट्रूप्स डाल रखे हैं वहाँ से ट्रूप्स को विड्रॉ करा जाए, ठीक है। अब यार उसको ही विड्रॉ करने के लिए काफ़ी टाइम लग गया हम लोगों को। ये जो आप कह सकते हो बराक ओबामा का सिस्टम चालू हुआ था, बराक ओबामा ने एक कॉन्सेप्ट लेकर आए थे कि जो हमारे यूएस के फोर्सेस है अफगानिस्तान के अंदर उनको एग्जिट करा जाए, ठीक है। लेकिन तब तक यहाँ पे कुछ चीज़ें इंप्लीमेंट नहीं हुई। उसके बाद आ गए डोनाल्ड ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप के टाइम तक भी सब चीज़ें इंप्लीमेंट नहीं हो पाई। उसके बाद आ गए जो बाइडन। अब जो बाइडन यहाँ पर कोशिश ये कर रहे हैं, जो बाइडन ने काफ़ी हद तक चीज़ निकाल लिए हैं ट्रूप्स को, वैसे डोनाल्ड ट्रंप ने भी काफ़ी हद तक ट्रूप्स को निकाल लिए थे, अभी काफ़ी हद तक ट्रूप्स वहीं पर हैं, अफगानिस्तान के अंदर हैं, तो अब उनको भी निकालना है, उनको भी एग्जिट करना है। तो जो बाइडन ने बोला कि एक बार हम लोग रिव्यू करेंगे अच्छे से, एक बार रिव्यू करेंगे, देखेंगे क्या है सिचुएशन, क्योंकि वहाँ पे जो अफगानिस्तान सरकार है, अफगानिस्तान सरकार क्या बोल रही है कि अगर आपने ट्रूप्स निकाले, यूएसए ट्रूप्स निकालेगा तो उसके बाद अफगानिस्तान और तालिबान आपस में डिस्प्यूट चलता रहेगा, तालिबान फिर से शुरू हो जाएगा। हालांकि पीस डील हो चुका है, यहाँ पे तालिबान से कह तालिबान से कह चुके हैं, तालिबान को कुछ ऐसे यहाँ पे काम नहीं करना है जिससे कि अब वॉयलेशन क्रिएट हो, ठीक है। तालिबान को ऐसा कोई स्टेप नहीं उठाना है, ये सारी चीज़ें हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, पीस डील कर चुके हैं, लेकिन फिर भी विश्वास नहीं कर सकते ना, फिर भी सब कुछ हो सकता है, ठीक है। तो उसको देखते हुए यहाँ पर बताया गया है कि एक बार रिव्यू करा जाएगा, अच्छे से चीज़ें देखी जाएंगी, फिर उसके बाद वापस से बच्चे को जो ट्रूप्स को भी निकाला जाएगा। और यहाँ पर आप देख पाओगे एक रोड मैप भी दिया गया है, जो बाइडन के द्वारा एक रोड मैप क्या दिया गया है कि जो यूएस की गवर्नमेंट है वो यहाँ पर ये कोशिश करने वाली है कि जो आ, तालिबान है उसको 50% तक क्या हो जाएगा, यहाँ पे 50% तक गवर्नमेंट इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर शेयर दे देंगे, मतलब कि 50% तक वो भी गवर्न कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि तालिबान चाहते हैं कि जो तालिबान के लिए जो मुस्लिम्स वगैरह हैं इनके लिए रूल्स अलग बनने चाहिए, ठीक है, अलग रहने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो अफगानिस्तान के अंदर जो गवर्नमेंट के रूल्स होंगे वो अलग हो पाएंगे, वो अलग होंगे। इस वजह से यहाँ पे इनकी कोशिश ये है कि इनके लिए रूल्स अलग होने चाहिए, इनका जुरिस्डिक्शन अलग होना चाहिए। तो इस तरीके से यहाँ पर ये डिस्प्यूट आपस में विवाद रहता है। I hope आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, और ये विवाद है काफ़ी पुराना, तो उसी को लेकर बात करी गई है किस तरीके से हम लोग इस विवाद को रिजॉल्व कर पाएंगे। नाउ आगे बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की, और आज का लास्ट आर्टिकल है ये वाला। खैर इतना खास नहीं है, हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, फिलहाल मैं यहाँ पर बता देता हूँ आपको। अभी हमने बात करी थी चाइना अपना 5 ईयर प्लान लेकर आया है, तो उसी के बारे में बताया गया कि जो 5 ईयर प्लान है, आप देख पाओगे कि चाइना ने कोशिश ये करी है 2000 तक ये बहुत सारे डेवलपमेंट्स करने वाला है, जैसे कि अपने ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस में आठ कोर एरियाज बताए हैं, जैसे कि आप देख पाओगे rare earth materials, robotics, aircraft engines, new energy vehicles, high end medical devices, major equipments, ship building, aviation, इन सब सेक्टर के अंदर चाइना काफ़ी तेज़ी से ग्रो करने वाला है, ये बताया गया। डिजिटल इकॉनमी में यहाँ पर अपनी एक्सपेंड करेगा 2025 तक। 5G, artificial intelligence, drones, bio technologies, इन सब में डेवलपमेंट करने वाला है 2025 तक, ये पूरा का पूरा यहाँ पे चाइना बता रहा है। उसके साथ साथ अपना जो डिफेंस है, डिफेंस सेक्टर में भी बजट काफ़ी बढ़ाने वाला है। डिफेंस सेक्टर को भी ये काफ़ी अपना जो आप कह सकते हो मिलिट्री है चाइना की, उसमें भी बजट बढ़ाएगा, उसको भी स्ट्रॉन्ग करेगा। ठीक है, तो बेसिकली ये वही बताया जा रहा है चाइना जो फाइव ईयर प्लान लेकर आया है उसके अंदर क्या क्या प्रोजेक्ट्स लगाने वाला है, क्या क्या काम करने वाला है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। यह आर्टिकल लिखा है योगेश गुप्ता, जो कि एक फॉर्मर एम्बेसडर हैं, और उसी वजह से यहाँ पर इनके द्वारा ये सारी चीज़ें बताई गई। तो I hope आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। मिलेंगे आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.